मुख्य मुद्दे से भटकाया जा रहा है। हमारे राजस्थान में हम पिछले कई दिनों से, जब से ये 2nd Grade Paper Leak की खबर हमारे सामने आई है, धीरे धीरे हमारे राजस्थान के प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक छात्र को, प्रत्येक शिक्षक को, विधायक, मंत्री, सबको ये बात पता है कि राजस्थान में 2nd Grade वरिष्ठ अध्यापक भर्ती का पेपर लीक हो चुका है और सारे पर्चे लीक हुए हैं। ये न्यूज़पेपर में भी आप देख सकते हो। कई दिनों से ये खबरें चल रही है। RPSC ने एक पेपर रद्द भी कर दिया है। ये देख लीजिए, जून से जयपुर में रच रहे थे पर्चा लीक करने की साजिश, ठीक है। और ये बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि एक नहीं चारों पेपर आउट हुए हैं। मैं आपसे वही कह रहा हूँ, मुद्दे से हम सबको भटकाया जा रहा है। इनसे क्या होगा दोस्तों? अभ्यर्थियों के लिए पेपर खरीदने वाले 22 अभिभावकों को अभिभावकों पर भी केस करने की तैयारी। क्या होगा? चले जाएंगे जेल कुछ दिन, फिर वापस जमानत पे बाहर आ जाएंगे। मुख्य मुद्दे से हमको भटकाया जा रहा है। चारों पेपर लीक हुए हैं तो चारों पेपर रद्द होने चाहिए ना। केवल एक दिन दोस्तों शहीद स्मारक पर जाने से, नारेबाजी करने से, सभी शिक्षकों के द्वारा इतना बोल दिया जाता है कि हाँ गलत तो हो रहा है, अन्याय तो हो रहा है विद्यार्थियों के साथ, सरकार को सख्त कार्यवाही करनी चाहिए, फलाना ढमका सारी बातें चल रही है। मुख्य मुद्दे से भटकाया जा रहा है। रद्द एक को क्यों किया जा रहा है, सभी पेपर क्यों नहीं? जब ये बात जग जाहिर है कि भैया एक नहीं चारों पेपर आउट हुए हैं। ये देख लीजिए आपके सामने, एक नहीं चारों पेपर आउट हुए हैं, एक नहीं चारों पेपर आउट। ये देख लीजिए आप, चारों पेपर आउट, कुल तीन सौ उनतालीस प्रश्न मिले। एफआईआर में तीस का जिक्र, उनमें से पाँच हिंदी, सारी बातें आप जान रहे हैं। पिछले पाँच सात दिनों से तो बढ़िया शानदार तरीके से हमारा टाइम पास चल रहा है। रोज़ सुबह उठते हैं, इस तरह की नई नई खबरें पता चलती है कि नहीं जालोर में भी नहीं, उदयपुर में भी था, जयपुर में भी लीक हुआ था, ये बस तीन चार दिन पहले भी यहाँ से निकली थी, पता नहीं क्या लेने निकली थी। सब कुछ चल रहा है, बहुत आनंद आ रहा है। मुख्य मुद्दे से हमको भटकाया जा रहा है दोस्तों। एक पेपर क्यों, चारों पेपर क्यों नहीं रद्द? मेन मुद्दा ये है दोस्तों। अब इस तरह की खबरें रोजाना अखबारों में चलती रहेगी, सरकार कुछ ना कुछ, प्रशासन कुछ ना कुछ एक्शन लेता रहेगा। पेपर को लीक करवाने वाले ओरिजिनल।
जो मेन लीडर हैं वो पता नहीं कहाँ हैं। बाईस अभिभावकों पर भी केस की तैयारी, कुछ होना जाना है नहीं। फिर अगले साल में बम्पर भर्तियाँ आ जाएगी, आप सब लोग उधर उलझ जाओगे, मामला शांत हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएंगे, ज्वाइनिंग हो जाएगी और हम लोग टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप पर चर्चा करते रहेंगे, ये हो गया वो हो गया। रिजल्ट क्या निकल रहा है दोस्तों? सब कुछ पता होते हुए भी हम लोग कुछ कर नहीं पा रहे हैं। संविधान पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग मेरी भावनाओं को। मुख्य मुद्दे से हमें भटकाया जा रहा है। केवल एक पेपर को रद्द कर देना, उसकी डेट घोषित कर देना, रीट में भी पहले यही हुआ था और वापस इसमें भी यही हो रहा है। और अभी अगर आवाज़ नहीं उठाई तो ये आगे भी चलता रहेगा सिस्टम। कितनी भर्ती परीक्षाओं में ये सब हो चुका है। तो मैं आप सभी को वही बता रहा हूँ, मुख्य मुद्दे से हमको भटकाया जा रहा है और ये कड़वा सच है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो एक पेपर की सरकार ने डेट घोषित कर दी है RPSC ने कि भाई इसको दोबारा ले लेंगे, बाकी का कुछ लीक हुआ नहीं है। बाकी ये बातें जग जाहिर है कि भैया पेपर मिठाइयों की तरह बट रहे हैं, आप सब लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग कुछ कर नहीं पा रहे हैं। बड़े बड़े शिक्षक भी दोस्तों केवल एक पोस्ट लिख देते हैं कि भाई हाँ लीक तो हुआ है पेपर, क्या कर सकते हैं हम, सरकार को सख्त कानून बनाना चाहिए, कानून उनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए, सब ये बातें बोल के निकल जाते हैं। मुख्य मुद्दे से हम सभी को भटकाया जा रहा है। तो बस यही मैं कड़वा सच आप सभी के सामने रखने आया था। वैसे तो आप सब जानते ही हैं। तो मैं राजस्थान के सभी शिक्षकों से यही निवेदन करना चाहूँगा, हमारे राजस्थान के मुख्यमंत्री जी से भी निवेदन करना चाहूँगा कि संज्ञान लीजिए और चारों पेपरों को रद्द कीजिए। और वास्तव में विद्यार्थियों की जीत तभी होगी दोस्तों जब हमारे राजस्थान में वरिष्ठ अध्यापक भर्ती के चारों पेपर रद्द होंगे। चारों पेपर रद्द होंगे तो जिन जिन लोगों ने पैसे दिए हैं वो मार्केट में सामने आएंगे, इनके मुख्य आरोपी कौन हैं, पेपर कहाँ से लीक हो रहा है एक्चुअल में, वो बातें भी सामने आएगी। जब तक रद्द नहीं होंगे कुछ नहीं होना दोस्तों, ये सिस्टम चलता रहेगा ऐसे ही। ये देखिए किरो किरोड़ी लाल जी मीणा कह रहे हैं कि RPSC की गोपनीय शाखा से लीक हुआ है पेपर, दो तीन दिन में खुलासा कर दूंगा। किरोड़ी लाल जी का ऐसा कहना है। अलग अलग बातें सामने आ रही है। ये देखिए एक बड़ी न्यूज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ। परीक्षा से पंद्रह दिन पहले ही हो गई थी पूरी प्लानिंग। ऐसी तमाम खबरें हम रोज़ाना पढ़ रहे हैं, बढ़िया टाइम पास हो रहा है।
होता कुछ नहीं है, मुख्य मुद्दे से हमको भटकाया जाता है, एक पेपर रद्द कर दिया जाता है, दोबारा हो जाता है, रिजल्ट आ जाता है। ठीक है, चिंता मत करिए, थोड़े दिन में नए साल में बम्पर भर्तियों की घोषणा होने वाली है, चार पाँच दिन में मुद्दा ठंडा हो जाएगा। ठीक है, मैं भी शांत बैठ जाऊंगा, आप भी शांत बैठ जाना, फिर हम वही कोचिंग करने चले जाएंगे, S S O I D में लॉगिन करके वही फार्म भरेंगे, यही चलता रहेगा दोस्तों। यही एक कड़वा सच है हमारे राजस्थान का। तो सभी स्टूडेंट, सभी शिक्षक अब यही मांग करें कि सेकंड ग्रेड भर्ती का ये पेपर रद्द होना चाहिए, किसी भी हालत में होना चाहिए। और आप सभी भी प्रदेश के मुखिया हमारे मुख्यमंत्री जी तक इस संदेश को बार-बार पहुंचाइए कि ये पेपर रद्द होना चाहिए। केवल एक से नहीं, जितने भी पेपर हुए हैं रद्द होने चाहिए और नए सिरे से भर्ती होनी चाहिए। सरकार के मंत्री राजेंद्र गुढ़ा जी ने भी ये बात बोली थी, आपने सुना होगा मीडिया में कि हाँ, हम पेपर लेने में फेल हो रहे हैं, हमारी सरकार फेल हो रही है। फिर भी क्यों संज्ञान नहीं लिया जा रहा? मुख्य मुद्दे से हमको भटकाया जाता है इस तरह की खबरें दिखाकर कि बाईस अभिभावकों पर केस कर दिया जाएगा। अरे भैया, मुख्य खिलाड़ी कौन है? लीक क्यों हो रहा है पेपर? वो बात हमें आज दिन तक समझ में नहीं आई। मुख्य मुद्दे से हमें भटकाया जा रहा है। चलिए दोस्तों, मैं इतना ही कह के विदा लेता हूँ आप सभी से। एक्चुअल में हमारी जीत तभी होगी दोस्तों जब ये सारे पेपर रद्द होने चाहिए और नए सिरे से भर्ती होनी चाहिए, वरना तो ठीक है, चलता रहेगा ये सिस्टम। Thank you, धन्यवाद।